बहुत बहुत स्वागत है सभी का हमारे youtube channel StudentsMedia में। मैं हूं राज, आप देख रहे हैं StudentsMedia youtube channel. Bihar university Muzaffarpur 20 से 23 के पार्ट टू के छात्र छात्राएं पार्ट टू की परीक्षा शुरू है, आप लोग दे रहे हैं। ऑनर्स की परीक्षा समाप्त हो गई हुई है। बारी अब Subsidiary की है और जनरल कोर्स के छात्र छात्राओं की परीक्षा अब जाकर के शुरू होगी। देखिए दो टाइप के छात्र हैं, एक ऑनर्स वाले हैं, एक पास कोर्स वाले या जनरल कोर्स वाले कहते हैं। तो ऑनर्स वाले आपका एग्ज़ाम तो शुरू हुआ पंद्रह मई से, लेकिन जो भी पास कोर्स कर रहे हैं या जो हम जनरल कोर्स कहते हैं उनका एग्ज़ाम अब शुरू होगा 22 तारीख से, 22 मई से। ये वीडियो 21 तारीख को रात को 9 बजे रिकॉर्ड की जा रही है, ठीक। अब यहाँ पर हम समझते हैं। अच्छा एक चीज़ और, आप लोग को MIL के बारे में समझ में नहीं आ रहा है कि एग्ज़ाम कब होगा। दो बार मैं बता चुका हूँ। आप लोग कहते हैं कि वीडियो देखने के बाद भी समझ में नहीं आता है कि एग्ज़ाम MIL का कब होगा। तो मुझे लगता है कि इतने आसानी से, इतने शानदार बताने के बाद भी आपको समझ में नहीं आता, मतलब कि सुनते वक्त आपका दिमाग ध्यान कहीं और रहता है। यदि ध्यान इस रूटीन पर और मेरी आवाज़ पर रहेगा तो आपको ज़रूर समझ में आएगा। तो चलिए स्पेशल वीडियो Subsidiary और MIL के ऊपर ये लाई गई है चैनल की तरफ से आपको समझाने के लिए। हम आगे बढ़े उससे पहले मैथ ऑनर्स के छात्र छात्राएं, मैथ का क्वेश्चन मेरे पास पेपर थ्री और पेपर फोर दोनों का नहीं पहुंचा है। आपके पास है तो आप इस नंबर पर फ़ोटो खींच के भेज दीजिए। आप लोग डराते कहला है, कुछ छात्र छात्राओं कहते हैं कि फ़ोटो खींच के भेजिए तो 2022 जो क्वेश्चन पर ऊपर लिखा रहता है उसको हाइड करके भेजते हैं, उससे क्या हो जाएगा 2022 लिखा हुआ है तो वो सब क्वेश्चन पर है। आपके सिर्फ पर्टिकुलर सिर्फ आप ही वाला क्वेश्चन पर नहीं है। जो डेटा आपके फर्स्ट पेज पर क्वेश्चन पर लिखा हुआ है वो तमाम छात्र छात्राएं के पर्टिकुलर उस सब्जेक्ट पर मेंशन है, तो डरते क्यों है। अब मैथ का भेज दीजिए, बाकी का मेरे पास आ गया है, बाकी की ज़रूरत नहीं है। तमाम छात्र छात्राओं ने काफ़ी सहयोग किया, हमें भेज दिया। चलिए हम बात करते हैं इस पर। आप देख पा रहे हैं बाईस तारीख को आप यहाँ पर देखेंगे तो फर्स्ट सीरीज में फिलोसफी जिनका Subsidiary है, बोटनी Subsidiary है या एम बी है, मनी एंड बैंकिंग कॉमर्स के तमाम छात्र छात्रा मनी एंड बैंकिंग का एग्जाम आप देख पा रहे हैं आपको बाईस तारीख को फर्स्ट सीरीज में हो जाएगा। तमाम जो भी सब्जेक्ट के यहाँ पर है सब लोग एग्जाम के बाद क्वेश्चन भेज दीजिएगा, हमें ज़रूरत है। आप देख पा रहे हैं। उसके बाद से बाईस को सेकंड सीरीज में होम साइंस जिसका Subsidiary है या पास कोर्स वाले आपका जो है कि सब्जेक्ट है या जूलॉजी जिसका Subsidiary है उनका एग्जाम हो जाएगा सेकंड सीरीज में। आप देख पा रहे हैं एक से चार बजे। यहाँ पर आप देख पा रहे हैं बाईस के बाद जो है तेईस को आप देखेंगे तो इकोनॉमिक्स Subsidiary का एग्जाम हो जाएगा और इलेक्ट्रॉनिक Subsidiary जिनका भी होगा उनका एग्जाम हो जाएगा। तेईस को ही सेकेंड सीरीज में सिर्फ पॉलिटिकल साइंस Subsidiary का एग्जाम है। उसके बाद से चौबीस तारीख को आप देखिएगा तो A I H and C ancient Indian history and culture जिसका Subsidiary है उनका एग्जाम होगा। और ये बी एल जो है बिजनेस लॉ है, ये बिजनेस लॉ किनका होगा, बिजनेस लॉ जो भी ऑनर्स वाले हैं, कॉमर्स वाले, आपका हो गया, ठीक है, ये आपका नहीं है। ये पास कोर्स जो कर रहे हैं या जनरल कोर्स कर रहे हैं, बीकॉम जनरल कर रहे हैं, ये बीएल उनके लिए है बिजनेस लॉ, ठीक। तो आपका कॉमर्स में ऑनर्स है तो आपका तो दो पेपर हो गया, बस अब आपको मनी एंड बैंकिंग, उसके बाद से प्लानिंग एंड इकोनॉमिक डेवलपमेंट, उसके बाद से MIL Hindi पर ध्यान देना है। ये बीएल पर ध्यान नहीं देना है, बीएल पर वो ध्यान देंगे जिसका पास कोर्स है। उसके बाद से चौबीस तारीख को आप देखिएगा तो साइकोलॉजी सेकंड सीटिंग में आप देख पा रहे हैं Subsidiary का एग्जाम है। उसके बाद से पच्चीस को सोशियोलॉजी और केमिस्ट्री Subsidiary है फर्स्ट सीटिंग में, पच्चीस को सेकंड सीटिंग में हिस्ट्री है। उसके बाद से छब्बीस तारीख को आप देख पा रहे हैं लेबर एंड सोशल वेलफेयर है एज ए Subsidiary. उसके बाद से पीईडी है वही प्लानिंग एंड इकोनॉमिक डेवलपमेंट, कुछ का जो है कि पब्लिक एंड इकोनॉमिक डेवलपमेंट है या पब्लिक इकोनॉमिक शायद है एडमिट कार्ड पर। तो तमाम छात्र छात्र है आप सभी का ये देख पा रहे हैं पीईडी जो है कॉमर्स वाले आपका इसमें शामिल है, इसमें एग्जाम आपका हो जाएगा, वही होगा प्लानिंग एंड इकोनॉमिक डेवलपमेंट ही जो है कि ऑफिशियल नेम है, उसी का एग्जाम होगा। आपके पब्लिक इकोनॉमिक आपके शायद एडमिट कार्ड पर लिखा हुआ है, तो टेंशन नहीं लेना है, दोनों एक ही बात है। उसके बाद से आप देख पा रहे हैं छब्बीस तारीख को सेकंड सीटिंग में music physics P K N J है, ये एज ए Subsidiary उनका जिनका है उनका है। उसके बाद से आप देख पा रहे हैं सत्ताईस तारीख को मैथ का एग्जाम हो जाएगा, मैथ Subsidiary का। उसके बाद सत्ताईस को सेकंड सीटिंग में ज्योग्राफी Subsidiary का एग्जाम हो जाएगा। देखिए उनतीस वाले में आइए, उनतीस वाले में M I L N H है, पचास हिंदी पचास इंग्लिश। अच्छा इतना अच्छा से कहा जाता है फिर भी आपको क्यों समझ में नहीं आता है? पचास हिंदी पचास इंग्लिश या पचास उर्दू या पचास भोजपुरी या पचास बंगाली या पचास मैथिली है जिनका भी, या पचास पर्सियन किसी का हो सकता है, या पचास भोजपुरी हो सकता है, पचास संस्कृत हो सकता है। तो पचास पचास वाले तमाम जो है कि उसको एन एच बोला जाता है, ध्यान में बिठा लीजिए, एन एच बोला जाता है। और उसका उनतीस तारीख को एग्जाम हो जाएगा फर्स्ट सीटिंग में। तो फिर वो वाला नोटिस क्या था, तो जो भी छात्र छात्रा जो पास कोर्स से कर रहे हैं, जिनका एग्जाम अब जा करके शुरू हो रहा है बाईस तारीख से, उनका ऑनर्स नहीं था, उनका जो है पास कोर्स वाले का MIL उनतीस तारीख को सौ नंबर वाला होगा, ठीक। ऑनर्स वाले यदि इसमें आपका है ये वाला तो आपका नहीं है MIL Hindi सौ नंबर का उनतीस तारीख को, हाँ इनमें आपका है लेकिन आपका पचास पचास वाला है, पचास हिंदी पचास अंग्रेजी या पचास उर्दू है, तब आपका M I L N H हो रहा है और उनतीस को होगा। कैसे आपको समझ में नहीं आता है, हमको भी खुद समझ में नहीं आता है। उनतीस तारीख को सेकंड सीटिंग में एल एल है। एल एल मतलब हमेशा वैसा सब्जेक्ट जो एज ए Subsidiary इस्तेमाल किया जाता है, न कि MIL में और ना ही कंपोजिशन में। कंपोजिशन और MIL दोनों बात बराबर है बिहार विश्वविद्यालय में, दोनों को दो नाम से पुकारा जाता है, लेकिन मीनिंग जो है कि अर्थ जो है वही चीज़ है, सेम है, ठीक। एल एल अलग हो जाता है। ये language and literature as a subsidiary जिनका उर्दू है या हिंदी है या भोजपुरी है, बंगाली है, संस्कृत है, मैथिली है, पर्शियन है, उन लोगों का, या इंग्लिश है एज ए Subsidiary, वो एल एल में है और वो उनतीस को सेकेंड सीटिंग में होगा।
अब MIL Hindi आप लोग को कैसे समझ में नहीं आ रहा है? ग्रुप ए बी सी वाले का MIL का एग्जाम तीस तारीख को फर्स्ट सीटिंग में होगा। साफ साफ तो ऊपर लिखा हुआ है कि ग्रुप ए में कौन सब्जेक्ट है, ग्रुप बी में कौन सब्जेक्ट है, ग्रुप सी में कौन सब्जेक्ट है। देख लीजिए यहाँ पर ग्रुप ए में कौन है। यदि आपका पॉलिटिकल साइंस ऑनर्स है या संस्कृत ऑनर्स है या म्यूजिक ऑनर्स है या इकोनॉमिक्स ऑनर्स है या उर्दू ऑनर्स है या केमिस्ट्री ऑनर्स है, ठीक है केमिस्ट्री बी में, या कॉमर्स का कोई भी आपका ऑनर्स है या P K and J honours है या हिस्ट्री ऑनर्स है या इलेक्ट्रॉनिक्स ऑनर्स है या भोजपुरी ऑनर्स है या बंगाली ऑनर्स है या एल एस डब्ल्यू ऑनर्स है या फिलोसफी ऑनर्स है। देखिए ए से लेकर के सी में जितना भी सारा सब्जेक्ट है मैंने सबका नाम बारी बारी से बोला है ताकि आपके दिमाग में बैठे कि बात कही क्या जा रही है। तो ये ए बी सी तीनों में जितना भी सारा सब्जेक्ट है उसमें से कोई भी एक भी आपका ऑनर्स है तो देख लीजिए MIL Hindi तीस तारीख को होगा। साफ साफ ने यहाँ पर दिया हुआ है कि MIL honours वाले का ग्रुप ए बी सी, तो कैसे समझ में नहीं आएगा। तीस को फर्स्ट सीटिंग में है। सेकेंड सीटिंग में आप देखिएगा तो डी ई एफ कहा जा रहा है, तो डी ई एफ में कौन है, यहाँ पर आप देख पा रहे हैं साफ साफ है कि डी ई एफ में देखिए डी में कौन है, ज्योग्राफी है, पर्सियन है, फिजिक्स है, होम साइंस है। उसके बाद से आप देखिएगा तो ई में है हिंदी, जूलॉजी, मैथमेटिक्स, इंग्लिश, उसके बाद से मैथिली है, ई में हो गया। उसके बाद से सोशियोलॉजी है, ए I H N C है, बोटनी है और साइकोलॉजी है। तो डी ई एफ में जितना भी सब्जेक्ट है मैंने अभी आपको पढ़ के बताया ना, तो वही तो है, उन्हीं का एग्जाम तो है। यहाँ पर आप देख पा रहे हैं तीस तारीख को सेकेंड सीटिंग में, तो कैसे आपको समझ में नहीं आ रहा। अब जो है कि लगभग आपको समझ में आ गया होगा कि हाँ बातें क्या कही जा रही है, बहुत अच्छे से जो है कि एक्सप्लेन किया गया है। फिर भी यदि आपको समझ में नहीं आता है तो फिर आप ही बताइए कि क्या किया जाए। तो ये सभी चीज़ें हैं जो मैंने कोशिश की आपको बताने की Subsidiary और MIL के बारे में। उम्मीद है आपको समझ में आ गया होगा। जाइए आप लोग एग्जाम दीजिए और क्वेश्चन जो है याद से भेज दीजिएगा। बहुत बहुत शुक्रिया आपके इस वीडियो को देखने के लिए।